हेलो बच्चों, उम्मीद है आप फिट फाट होंगे और अपने एग्जामिनेशन की ज़बरदस्त तैयारी कर रहे होंगे, क्योंकि एग्जामिनेशन काफ़ी करीब भी आ गया है, तो अब कोई चांस लेने का तो दिन तो बचे नहीं है। तो चलिए आपकी जो हेल्प करने की सीरीज में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं। आज हम लोग पहुंच गए हैं चैप्टर नंबर टू पर मैथमेटिक्स में, Inverse Trigonometric Functions. तो वन शॉट की सीरीज कंप्लीट कर चुके हैं, अब हम लोग PYQ's की सीरीज कर रहे हैं। तो चलिए इसको स्टार्ट करूंगा। आज हम लोग का टॉपिक रहेगा inverse trigonometric function, PYQs and most expected questions. अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करने में कुछ नहीं जाता, अरविंद सर को मोटिवेशन आता। और अपने किसी एक दोस्त को, कम से कम किसी एक दोस्त को ये वीडियो शेयर जरूर कीजिएगा अगर आपको पसंद आता है तो, जिससे उसको मिलेगा एक पॉजिटिव और अच्छा कंटेंट और मुझे पॉजिटिव मोटिवेशन कि मुझे और अच्छा सपोर्ट अपने बच्चों के लिए करना है। और आपकी तरफ से अरविंद सर को ये होगी गुरु दक्षिणा, जिसमें कोई भी खर्चा आपका नहीं लग रहा होगा। <laughs> खैर बात को आगे बढ़ाता हूं। यहाँ पर कई बच्चे ऐसा चाहते हैं इसकी जो मैं पढ़ा रहा हूं, जो एनोटेशंस मैं कर रहा हूं, लिख रहा हूं बोर्ड पर, वो भी आपको मिल जाए, तो उसका भी बंदोबस्त कर दिया है। आप Arvind Academy Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं अटैच कर दूंगा। वहां पर मैं इसके पीडीएफ्स अपलोड कर देता हूं, जिससे आपको कोई भी तकलीफ ना हो, पढ़ाई को आप और बेहतर तरीके से आगे ले जा सकें। और कई बच्चे मुझसे पढ़ना चाहते हैं, यहाँ पर आपको जैसा दिख रहा है कि Arvind Academy app, अब इस ऐप में भी क्या है कि जो पीवाईक्यू सीरीज में करा रहा हूं, और अगर आप ज़्यादा नहीं पढ़े हैं कुछ या डबली श्योर होना चाहते हैं कि भाई पक्की तौर पर मेरे नंबर आए, तो एक श्योर शॉर्ट क्वेश्चन की सीरीज है Arvind Academy app में, उसको अगर आप लगा लेते हैं तो मेरे ख्याल से बहुत अच्छी स्थिति होगी आपकी, बहुत अच्छे मार्क्स आ जाएंगे आपके। तो खैर आप देख लीजिए Arvind Academy app को, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए, स्टोर सेक्शन में चेक कर लीजिए, और भी कई सोर्स कोर्सेज हैं जो आपकी मदद वहां कर सकते हैं। चलिए टू the point, या हम लोग तुरंत आते हैं क्वेश्चंस पर और क्वेश्चन लगाना शुरू करते हैं। आइए, तो पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। ये रहा। अच्छा, क्वेश्चन से पहले ये मैंने इसलिए डाला है कि इस क्वेश्चन की ये जान है बेटा, ये टेबल है, डोमेन रेंज है साइन इनवर्स वगैरह का, तो डोमेन एंड रेंज इसी पर पूरा चैप्टर देखिए बेस्ड है। इस पे मैं ज्यादा डिस्कशन तो नहीं करूंगा, आपको बस फील कराने की कोशिश की है कि sine inverse, cos inverse, cosec inverse, sec inverse, tech inverse, tan inverse, cot inverse का डोमेन और रेंज क्या-क्या होने वाला है। और ये हमको ना एकदम याद होना चाहिए, क्योंकि हर जगह बिना इसके चल नहीं पाएंगे। ये प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच होती है, तो ये हमें बिल्कुल अच्छे से याद होना चाहिए। जैसे साइन इनवर्स का डोमेन हो गया माइनस वन से वन क्लोज्ड इंटरवल में, और इसका जो रेंज हो गई माइनस पाई बाई टू से लेके pi by two closed interval में। इसी तरह कॉस की बात कर लें तो कॉस इनवर्स में देखिए जीरो टू पाई आपकी रेंज आती है क्लोज में। इसी तरह आपको ध्यान रखना होगा बाकियों का। तो मैं चलता हूं क्वेश्चन पर और इसका ध्यान रख के ही सारे सवाल हम लोग लगाते रहेंगे। ये रहा पहला क्वेश्चन बेटा, जो 2021-22 में आया हुआ था।
लिखा था value of sine inverse cos inverse thirteen pi upon five, इसकी क्या वैल्यू होगी? तो देखिए वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं। यहां पर लिखिए साइन इनवर्स, इस कॉस को मैं लिख देता हूं cos two pi plus three pi by five, इस तरीके से। देखिए ध्यान से, इस टू पाई को तोड़ लिया, जब जोड़ेंगे तो दस प्लस तीन तेरह पाई बाई थ्री आ जाएगा। इसको मैंने इस तरीके से यहां पर लिख लिया है। अब आप जानते हैं कि cos two pi plus theta तो कॉस थीटा ही होता है, तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ये वैल्यू आ जाएगी sine inverse cos three pi by five, three pi by five, ये वैल्यू आ गई यहां पर। अब हम लोग थ्री पाई बाई फाइव को थोड़ा सा और चेंज कर लेंगे, एक स्टेप और आगे बढ़ाते हैं, लिखते हैं साइन इनवर्स, लिखते हैं कॉस, इसको लिख लीजिए pi by two plus pi by ten. ये देखिए इसको, ये ये वैल्यू किसकी लिखी है, ये three by three pi upon five की वैल्यू लिखी है। थ्री पाई अपॉन फाइव को जब आप तोड़ के लिखें pi by two plus theta में, इसको सॉल्व करोगे तो थ्री पाई बाई फाइव आपको मिल जाएगा। अब कॉस 90 प्लस थीटा या cos pi by two plus theta क्या होता है, माइनस साइन थीटा। तो ये वैल्यू हो जाएगी कितनी, sine inverse minus sine pi by ten, इस तरीके से वैल्यू हो जाएगी। और ये माइनस साइन आ जाएगा बाहर और साइन इनवर्स साइन आपस में सेल्फ एडजस्ट हो जाएगा, यानी minus sine inverse sine pi by ten, यानी इसका आंसर क्या होगा, minus pi by ten. This is the answer. और ऑप्शन के हिसाब से हमारा ऑप्शन बनेगा B, answer is B, answer is B. तो इस तरीके से ये क्वेश्चन निकलेगा। आप इसको नोट कर लीजिए, मैं हट जाता हूं, स्क्रीनशॉट ले लीजिए या पॉज करके नोट कर लीजिए, जो भी आपको ठीक लगे। वैसे मैं सही बताऊं आपको तो आपके लिए अच्छा क्या रहता है, वीडियो को पॉज करके पूरा एक एक नोट कर लें पेन या पेंसिल से, जिससे आपके दिमाग में फीड हो जाए। लेकिन फिर भी आपको जो कंफर्टेबल लगे वो करिए, मेरी राय है ये। और बाकी इसके तो मैं प्रेजेंटेशन आपको दूंगा भी, जैसा मैंने बताया था आपको। तो इसको आप नोट कर लीजिए। अगला सवाल हम लोग देखते हैं, उसको करेंगे। तो इसका ऑप्शन है बी, क्वेश्चन नंबर जो भी था। तो आगे चलते हैं हम लोग, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। ये आया है 2014 में। Write the value of cos inverse minus half plus two sine inverse half. बहुत ही सरल सवाल है, देखिए कितने आसानी से कर सकते हैं। Cos inverse minus half, minus half की वैल्यू क्या लिख सकते हो, cos two pi by three.
Cos two pi by three, ठीक। अब प्लस लिखिए टू साइन इनवर्स, हाफ की वैल्यू क्या होती है, sine pi by six, sine pi by six, बहुत ही आराम से लिखा जा सकता है। अब ये कॉस इनवर्स कॉस से एडजस्ट हो गया तो वैल्यू बची टू पाई बाई थ्री, यहां आ गया टू, साइन इनवर्स साइन से एडजस्ट हो गया तो वैल्यू हुई पाई बाई सिक्स, तो ये वैल्यू हो गई टू पाई बाई थ्री और यहां आ जाएगा पाई बाई थ्री। इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो वैल्यू बचेगी three pi upon three which is equal to pi, और यही आपका और हमारा आंसर हो जाएगा। This is the answer. देखिए कितनी आसानी से ये सारे क्वेश्चन आप निकाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत आसान चैप्टर है, नंबर देने के लिए बना है। <laughs> कम से कम बोर्ड लेवल की बात करूं तो, वरना तो बहुत इनइक्वलिटी इसके अंदर सम्मिलित हो जाती हैं। एनीवे, खैर इसको नोट कीजिए, बोर्ड की ही बात कर रहे हैं हम लोग। तो आ, मेरे ख्याल से इसका स्क्रीनशॉट या वीडियो को पॉज करके नोट डाउन आपने कर लिया होगा। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इसका अगला सवाल हमारे लिए क्या लेके आता है। तो अगला सवाल ये रहा, इसमें लिखा है write the principal value of tan inverse sine minus pi by two. बहुत ही आसान सवाल, तुरंत कमेंट करके आंसर कर दीजिए इसका, इतना सरल सवाल है। खैर कैसे होगा देखिए, अगर कमेंट कर दिया है तो बड़ी अच्छी बात है, नहीं किया या नहीं कर पाए तो कैसे करेंगे। लिखा है देखिए sine minus pi by two, sine minus pi by two की वैल्यू कितनी होती है, माइनस हाफ, तो ये हो गया माइनस हाफ के ना minus one, tan inverse minus one, और इसकी टेन इनवर्स माइनस वन कितनी हो जाएगी, माइनस पाई बाई फोर। और ये क्यों ऐसा लिख पा रहे हैं, क्योंकि जो प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच होती है टेन इनवर्स की वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू चलती है, ठीक। तो इस वजह से इसको आप इसके बीच लाई कर रहा है तो माइनस पाई बाई फोर हमने लिख दिया। खैर ये आंसर हो गया, इतना आप समझते ही होंगे, कुछ ना कुछ तो आइडिया लिया होगा तभी पी वाई क्यू कर रहे हैं। ये इसका हो गया minus pi by four answer. मेरे ख्याल से इसको नोट कर लिया जाए, फिर अगले सवाल की तरफ बढ़ना उचित रहेगा। स्क्रीनशॉट ले लें या नोट कर लें। चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, आइए ये देखते हैं अगला क्वेश्चन, इसमें क्या है हमारे लिए। Find the value of the following cot pi by two minus two cot inverse root three. अब इसको लिखने की कोशिश करते हैं आगे हम लोग, तो लिख लीजिए cot pi by two minus two cot inverse root six, तो मैं रूट रूट थ्री, तो इसको टू लिखता हूं, कॉट इनवर्स लिखता हूं, और रूट थ्री को क्या लिख सकता हूं, cot pi by six, cot pi by six. कोई इसमें समस्या नहीं, क्योंकि कॉट पाई बाई सिक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी, रूट थ्री। अब इसी को आगे लेके चलते हैं, कॉट इनवर्स कॉट से हो गया एडजस्ट, तो ये वैल्यू हो गई यहां cot pi by two minus two into pi by six. ये देखिए cot pi by two minus two into pi by six. अब आगे वैल्यू क्या हुई, लिखिए कॉट, ये तो था पाई बाई टू बेटा, और वो वैल्यू हो गई पाई बाई थ्री, और ये वैल्यू हो गई cot pi by six which is equal to root three, और ये आंसर आ गया। इस तरीके से आप आंसर इसका ले सकते हैं। बहुत ही सरल है, चैप्टर ही आपको नंबर देने के लिए बना है। बोर्ड लेवल की जहां तक बात करूं एकदम गलती मत कीजिए। मैं हटता हूं, इसको नोट कर लें आप। तो मेरे ख्याल से स्क्रीनशॉट या नोट डाउन आपने कर लिया होगा। एक कदम और आगे बढ़ाते हैं, आइए बहुत ही सरल सवाल, अगले सवाल पे आते हैं बेटा। Write the principal value of tan inverse one plus cos inverse minus half. तो देखिए इसको कैसे लिख सकते हो, टेन इनवर्स वन, वन की जगह लिख दो tan pi by four, cos inverse minus half तो लिख दो cos two pi by three, ठीक है। अब यहां आ जाएगी वैल्यू क्या, टेन इनवर्स टेन से एडजस्ट हो गया तो पाई बाई फोर बचा, और यहाँ कॉस इनवर्स कॉस से हो गया तो टू पाई बाई थ्री बचा। अब इसको सॉल्व कर लिया जाए तो एलसीएम हो जाएगा बारह, three pi plus eight pi यानी इलेवन पाई अपॉन ट्वेल्व, ये आपका आंसर आ गया। देखिए कितना कोई भी परेशानी नहीं, ऐसे ही सवाल सब आने हैं और आसानी से आप इसको करते चले जाएंगे। नोट कर लीजिए, अगला सवाल करेंगे। तो ये आपका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं उसका, या पॉज करके आप राइट डाउन कर सकते हैं, जैसा भी आपको ठीक लगता हो। तो ये क्वेश्चन भी देखिए हो गया जो कि काफ़ी सरल था। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, वो भी सब सरल मिलेंगे, बस आप शांति से उसको करते रहें। आइए तो अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा। लिखा है write the value of tan inverse two sine two cos inverse root three by two. तो देखिए कितने आराम से हो जाएगा, टेन इनवर्स टू साइन फिर है two cos inverse root three by two का मतलब है पाई बाई सिक्स, तो इसकी वैल्यू हो गई पाई बाई सिक्स, ठीक। अब एक कदम और आगे चलते हैं, ये मिल जाएगा, यहां लिख देता हूं tan inverse two sine pi by three, इसको काटेंगे तो पाई बाई थ्री बचेगा, और pi sine pi by three कितना होता है, रूट थ्री बाई टू, तो ये वैल्यू हो गई tan inverse two into root three upon two. इस टू से ये टू गया कट, तो tan inverse root three, tan inverse root three और इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी pi by three. That is the answer of this question. इस तरीके से सॉल्व हो जाएगा। देखिए कितना आसानी से मक्खन की तरह आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। गलती वही लड़का करेगा जो गलती करना चाहेगा, वरना गलती नहीं होगी इसमें। क्वेश्चन इतने स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ऐसे ही आएंगे एग्जाम में। हट जाता हूं, आप नोट कर लीजिए जिससे अगले सवाल को सामने लाया जा सके। खैर आपने नोट कर लिया होगा। अगला सवाल देख लेते हैं बेटा। आइए next question, write the principal value. इसकी प्रिंसिपल वैल्यू लिखनी है। देखिए कितना आसान है, cos inverse root three by two plus cos inverse minus half. तो माइनस हाफ की जगह लिख दीजिए cos two pi by three, cos two pi by three. Cos inverse root three by two का मतलब हो जाएगा पाई बाई सिक्स। कॉस से कॉस सेल्फ एडजस्ट कर गया, टू पाई बाई थ्री। छह एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे तो चार एक पांच, five pi by six is the answer, five pi by six is the answer. देखिए कितनी आसानी से सवाल सॉल्व हो रहे हैं, ऐसे ही आप भी सॉल्व कर पाएंगे। हटता हूं और इसको आप स्क्रीनशॉट ले लें या पॉज करके क्या बोलेंगे नोट डाउन कर लें, जो भी आपको सुविधाजनक लगे। फिर अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। सारे क्वेश्चन आसान है, गलती के कोई चांस नहीं है, बस आप धैर्य बनाए रहें और पढ़ाई करते रहें। अगला क्वेश्चन लेते हैं बेटा। लिखा write the principal value of tan inverse minus root three plus tan inverse one. तो यहां लिख लीजिए tan inverse minus tan pi by three plus tan inverse, या डायरेक्ट लिख सकते थे लेकिन मैंने फिर भी इसी तर्ज पे लिख रहा हूं, टेन पाई बाई फोर। अब यहां पर जो वैल्यू आई वो उसको लिख सकते हैं tan inverse tan minus pi by three और tan inverse tan pi by four का मतलब पाई बाई फोर। यहां बात करें तो ये वैल्यू आ जाएगी minus pi by three और ये प्लस का पाई बाई फोर। सॉल्व करेंगे तो वैल्यू आएगी माइनस पाई अपॉन ट्वेल्व। ये देखिए इसका आंसर आ गया। कहीं भी कोई कष्ट आपको हो नहीं सकता, सवाल इतने सरल हैं। <laughs> आप इसको नोट करें, फिर अगला सवाल की तरफ बढ़ेंगे जो थोड़ा सा इंटरेस्टिंग हो सकता है। तो अब तक आपने इसको पॉज करके नोट कर लिया होगा, फटाफट सवाल कर रहे हैं बिना टाइम को गंवाए हुए या वेस्ट किए हुए, ठीक है ना। आइए अगला सवाल देखते हैं। प्रूव that, इसमें थोड़ी वर्किंग हो सकती है, देखते हैं हम लोग। लिखा है cos inverse twelve by three, twelve by thirteen plus sine inverse three by five is equal to sine inverse fifty six upon sixty five. तो यहां पर क्या करेंगे, यहां पे लेट कर लेते हैं शुरू में, एक को x एक को y, तो x बराबर और x प्लस वाई निकालेंगे फिर, तो cos inverse twelve upon thirteen and y is equal to sine inverse three upon five. यहां वैल्यू आ जाएगी cos x बराबर ट्वेल्व अपॉन थर्टीन और यहां आ जाएगी sin y बराबर थ्री बाई फाइव। अब यहां अगर हम लोग cos x से sin x निकालना चाहें तो sin x की वैल्यू होती है under root one minus cos square x. इसी तरह यहां पे अगर हम cos y निकालना चाहें तो वैल्यू लिख सकते हैं under root one minus sine square y. Value put कर लेते हैं। sin x की वैल्यू क्या आ जाएगी, under root one minus cos square x, यानी इसका स्क्वायर one forty four upon one sixty nine. यहां आ जाओ, cos y one minus nine upon twenty five. देख पा रहे होंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहां पे जब सॉल्व करोगे तो ये one sixty nine minus one forty four तो पच्चीस आएगा, यानी पांच अपॉन तेरह। यहां पे आ जाओ तो ये आ जाएगा चार अपॉन पांच। ये देखिए चार अपॉन पांच। अब ये वैल्यू जो फाइंड हम लोग ने कर ली, तो हम लोग क्या निकालने की कोशिश करते हैं, x प्लस वाई। तो साइन x प्लस वाई निकाल लेते हैं, फॉर्मूला यही लिख देते हैं, समझने में आसानी हो जाएगी। यहां तक ले जाता हूं और कलर बदल लेता हूं इस बार। अगर मैं यहां बोलूं कि मैं साइन x प्लस वाई की वैल्यू निकालना चाहता हूं, तो साइन x प्लस वाई का फॉर्मूला क्या है, sine A into cos B, यानी sine x into cos x, sine x into cos y plus cos y या cos x, cos x into sine y। देखिए ना, वही साइन ए प्लस बी याद हो तो sine A into cos B plus cos A into sine B, या sine x plus y sine x into cos y plus cos x into sine y. अब ये वैल्यूज यहाँ पे पुट कर दीजिए। बाकी साइन एक्स की वैल्यू कितनी थी, साइन एक्स थी five by thirteen, cos y कितनी थी four by five, cos x कितना है twelve by thirteen, sine y कितना है थ्री अपॉन फाइव। ये वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी। अब इसको जब सॉल्व करेंगे आप तो ये कितनी वैल्यू आ जाएगी, ये आ जाएगा, यहीं पे लिख देता हूं पैंसठ, बीस अपॉन सिक्सटी फाइव, बीस अपॉन पैंसठ प्लस पैंसठ नीचे छत्तीस अपॉन पैंसठ, यानी छप्पन अपॉन पैंसठ। एक कदम और आगे लेके चलते हैं। अब यहां पर व्हाइट कलर ले लेते हैं। x plus Y की वैल्यू कितनी हो जाएगी फिर, sine inverse 56 upon 65। और यही हमको जहां तक प्रूव करना था। ये x plus Y क्या है, cos inverse 12 upon 13, और y क्या था हमारा sine inverse three by five, और ये वैल्यू बराबर आ गई sine inverse 56 upon 65 के। Hence proved, hand pump. <laughs> तो ये देखिए इस तरह से प्रूव होगा। मैं अभी आपको शो कर दूंगा, ऊपर से नीचे तक तो नोट कर लीजिएगा। ऐसे सवाल आ जाएं तो भी बड़े प्रेम से आप कर पाएंगे। तो मैं हटता हूं और थोड़ा सा आपको टाइम देता हूं जिससे आप नोट कर पाएं। पहले तो दो सेकंड तीन सेकंड यहाँ ले लीजिए कि ये क्या हुआ है, और इसके बाद मैं ऊपर से आपको दिखा देता हूं कि वर्किंग कहां से कहां तक बढ़ी है आगे। तो यहां रोकता हूं, यहां से आप इसको नोट कर सकते हैं बेटा। इसी तरीके से इन सवालों को करेंगे तो बड़े प्रेम से कर पाएंगे। खैर इसको नोट करें, फिर अगली एक और इंटरेस्टिंग सवाल आया था तो उसको भी करेंगे हम लोग। नोट कर लिया होगा आपने अब तक, स्क्रीनशॉट या ये पूरा सवाल यहाँ ख़त्म हो जाता है आके। इसको आप नोट डाउन कर सकते हैं या स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जो भी आपको उचित कार्रवाई लगती है वो कर सकते हैं। आगे चलते हैं, अगला सवाल देखते हैं। ये एक अगला सवाल है। यहाँ पर देखिए कॉस है, कॉस है, लेकिन यहाँ पर साइन या कॉस नहीं है, टेन है। पिछले वाले में, पिछला वाला इससे सरल सवाल था क्योंकि इसके अंदर पिछले वाले में पिछले वाले में कॉस था, साइन था और साइन था, तो हम लोगों ने यहाँ साइन एक्स प्लस वाई का फॉर्मूला बना के कर लिया था। अब यहाँ सीधी तौर पे साइन एक्स प्लस वाई या कॉस एक्स प्लस वाई का फॉर्मूला नहीं बना पाएंगे हम लोग, लेकिन बनाएंगे वैसे ही और फिर हम टेन इनवर्स निकालेंगे। देखिए कैसे करेंगे इसको, आपको दिखाता हूं। जैसा पीछे किया है वैसे ही करना है। लेट कर लीजिए x बराबर cos inverse twelve by thirteen and y is equal to cos inverse four by five, ठीक है। तो ये हो गई वैल्यू cos x बराबर बारह अपॉन तेरह। मेरे ख्याल से ये cos, cos x किसी को मान लीजिए, मैं इसी को मान लेता हूं, इसको मान लेता हूं, तो ये करने में थोड़ा सा, ये देखिए cos x मैंने इसको मान लिया है, किसी को कुछ मान लीजिए, फर्क क्या पड़ता है, बारह बटे तेरह, ठीक, आराम से कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। और फिर cos y की वैल्यू हो जाएगी बारह बटे तेरह। फिर sin x निकाल लेंगे। sin x निकालने का तरीका वही, under root one minus cos square x, मतलब अंडर रूट वन माइनस सोलह अपॉन पच्चीस। इसी तरीके से यहां आ जाइए, साइन वाई निकालने आएंगे, under root one minus cos square y यानी one minus one forty four upon one sixty nine, जैसा हम आप जानते हैं बड़ी आसानी से निकल जाता है। फिर यहाँ साइन एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, अभी निकाली थी, जो कि बचेगी तीन बटे पाँच, थ्री बाई फाइव। और यहाँ पर बचेगी साइन वाई कितनी आ जाएगी, फाइव बाई थर्टीन। तो ये दोनों वैल्यू हमारे हाथ लग गई हैं। अब हम लोग फॉर्मूला लगा देंगे cos x plus cos x plus y का। तो यहाँ थोड़ा इसको ऊपर लेके जाते हैं, मैं यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ colour, cos x plus cos x plus y. अब फॉर्मूले के तौर पे cos A into cos B यानी cos x into cos y minus sine x into sine y, ये वैल्यू यहां पर रही। अब cos x into cos y value put कर देते हैं फोर बाई फाइव। फिर cos y, cos y है आपका twelve by thirteen, sine x कितना है three by five, sine y five by thirteen, तो ये पैंसठ आ जाएगा, अड़तालीस अपॉन पैंसठ।
और ये पंद्रह अपॉन पैंसठ, तो पंद्रह अगर घटाएंगे तो ये बचेगा thirty three, that is thirty three upon sixty five. अब यहां पर देखिए मैं अगली एक स्लाइड जोड़ूंगा इसके आगे, एक सेंटेंस यहां लिख दूं। अब यहां पर हमारे हाथ में क्या आ गया है, देखिए cos x plus y is equal to thirty three upon sixty five, या आप कह सकते हैं इससे x plus y is equal to cos in, ऐसे ही लिखे रहने देते हैं। चलिए अब हमें तो वैल्यू चाहिए ना x plus y की टेन इनवर्स के फॉर्मेट में। ये देखिए ये cos x plus y तो वही है जो माना था, लेकिन यहां पर, यहां पर ये टेन के फॉर्मेट में है, कॉस के फॉर्मेट में तो आंसर निकाल लिया हम लोगों ने। अब ट्रायंगल बना के टेन के फॉर्मेट में आंसर निकाल लीजिए, उसमें क्या जाता है। तो मैं यहाँ रुकता हूँ, एक स्लाइड ऐड करता हूँ जिससे ये बहुत नीचे तक ना जाए, और ये वैल्यू याद कर लीजिए कॉस एक्स प्लस वाई तैंतीस अपॉन पैंसठ। तो चाहे मैं इसको एक सेंटेंस और लिख देता हूँ यहाँ पर, यहाँ पर देखिए वैल्यू आ जाएगी x प्लस वाई बराबर कॉस इनवर्स तैंतीस अपॉन पैंसठ। एक्स प्लस वाई की वैल्यू तो पहले से बराबर थी, यानी कॉस इनवर्स जहां तक फोर बाई फाइव थी, देख लेते हैं, ये फोर बाई फाइव थी, वो बारह बटे तेरह थी, ये थी फोर बाई फाइव और ये थी बारह बटे तेरह। ये रहा cos inverse thirty three upon sixty five. ये हमारा वैल्यू तो आ गया है, लेकिन जो प्रूफ करना था ये टेन के फॉर्म में था, इसी का टेन का फॉर्म निकाल लेते हैं। तो अगली एक स्लाइड लेते हैं, और जहां पर जो वैल्यू हमें दी थी कॉस इनवर्स तैंतीस अपॉन पैंसठ, एक ट्रायंगल बना लीजिए, ये बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, बेस हो गया तैंतीस, हाइपोटेन्यूज हो गया पैंसठ। अब इसी से अगर हमको निकालना हो तो हम ये वैल्यू वैल्यू निकाल सकते हैं। ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, ये सॉल्व करेंगे जब, तो पैंसठ का स्क्वायर माइनस थर्टी थ्री का स्क्वायर रूट में, तो ये वैल्यू आ जाएगी छप्पन। कैलकुलेट कर लीजिएगा, और ये वैल्यू बनेगी फिफ्टी सिक्स। और ये अगर किसी थीटा के बराबर है तो ये थीटा इसको कह दो, तो यहां पर टेन थीटा कितना हो जाएगा, या थीटा ही लिख दें टेन के फॉर्म में, तो थीटा की वैल्यू हो जाएगी tan inverse perpendicular upon base 56 upon 30, ये 33 नहीं है 35 है, एक मिनट चलो चेक, 33 है ये। यहां पर लगता है कुछ थर्टी थ्री ही वैल्यू चल रही थी और उसके हिसाब से ही निकालना होगा, तो ये वैल्यू वैल्यू शायद ना आए। तैंतीस अपॉन पैंसठ है ना, और छप्पन अपॉन प्रूफ कितना करना है एक बार चेक कर लेते हैं बेटा, वरना कैलकुलेट करके निकालेंगे। छप्पन अपॉन तैंतीस आनी चाहिए वैल्यू, तो ये वैल्यू आएगी छप्पन अपॉन तैंतीस। ये छप्पन सही है, छप्पन अपॉन छप्पन अपॉन तैंतीस। ये देखिए हमने क्या किया, कॉस को केवल कन्वर्ट कर दिया, यही कन्वर्जन आपको करना है। ट्रायंगल बना लीजिए, ये होता है बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, बेस 33 ले लिया, हाइपोटेन्यूज 65 ले लिया, और फिर ये डिफरेंस निकाल लीजिएगा, ये छप्पन आ जाएगा, और ये परपेंडिकुलर अपॉन बेस 56 अपॉन 33। तो यहाँ पर इसको भी आप क्या लिख सकते हैं, x plus y is equal to tan inverse 56 upon 33, और x plus y की जो वैल्यू थी cos inverse four by five plus cos inverse बारह अपॉन तेरह बराबर tan inverse 56 upon thirty three। ये आपका आंसर आ गया, this is the answer. इस तरीके से सवालों को सॉल्व कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। हट जाता हूं, इसको नोट करा देता हूं। ऐसे सवाल आए तो इस तरीके से सॉल्व कीजिएगा, बड़े प्रेम से सॉल्व हो जाएंगे। खैर, तो ये रहा, ऊपर से जाना होगा तो मैं यहां लेके आता हूं। ये सवाल आ गया है, इसको आप नोट कर लीजिए। यहां पर क्वेश्चन और जो वर्किंग थी मेरे ख्याल से नोट आपने कर लिया होगा। थोड़ा और इसको ऊपर ले जाते हैं और यहाँ कहीं यहाँ पर रोक देते हैं। तो ये आप पूरा नोट कर लें, फिर अगली स्लाइड का भी मामला देख लेते हैं बेटा। अगला देख लेते हैं। ये रही अगली स्लाइड जो जिसमें वर्किंग की थी, ये कुछ भी ऊपर नीचे नहीं करने का है तो आसानी से हो जाएगी। तो मेरे ख्याल से नोट आपने कर लिया होगा। अब आगे की चर्चा करते हैं बेटा अगले क्वेश्चन की। इस तरह के क्वेश्चन, ये समझ लीजिए ये ऐसे क्वेश्चन आएंगे तो ये इसके टफेस्ट क्वेश्चन टाइप हैं, ज्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी आपको। ये टफेस्ट क्वेश्चन में से हैं जो हैं, जो अभी की सिचुएशन है उसके हिसाब से बात की जाए तो। अब यहां लिखा है sine pi by three minus sine inverse minus half is equal to. बहुत ही सरल सवाल है। कैसे सरल सवाल है? साइन पाई बाई थ्री तो जो पकड़ा है पकड़े ही रही, रही है, और ये sine inverse minus theta minus बाहर आ जाएगा तो प्लस हो जाएगा sine inverse half, sine inverse sine है ये pi by three और ये वैल्यू हो जाएगी साइन इनवर्स हाफ की पाई बाई सिक्स, तो ये पाई बाई सिक्स रख दीजिए यहाँ वैल्यू, ये हो जाएगा साइन 90 डिग्री और साइन 90 डिग्री की वैल्यू होती है वन। इस तरीके से ये ऑप्शन बना इसमें ए बी सी डी में से ऑप्शन नंबर डी। कैसे बना आप देख ही पाए, और ये 2021-22 का सवाल है, प्रेम पूर्वक आपने कर लिया इसको, तो उसको नोट कर लीजिए। अगला सवाल फिर देखते हैं हम लोग। तो मेरे ख्याल से आप इसको नोट कर पाए होंगे, ज़्यादा कुछ था नहीं इसमें। अगला सवाल देख लेते हैं, आइए ये सवाल देखते हैं। ये sine tan inverse x where modulus of x is less than one is equal to. अब ये भी इसको देखिए कैसे कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेट कर लीजिए टेन इनवर्स एक्स बराबर थीटा, तो एक्स बराबर हो गया टेन थीटा। साइन थीटा कितना हो गया, साइन थीटा हो गया x upon under root x square plus one. कैसे निकाला वो वो बना लीजिए ट्रायंगल, उसमें क्या जाता है थीटा, टेन थीटा था एक्स यानी परपेंडिकुलर अपॉन बेस, और ये कितना हो जाएगा x square plus one root में। इसी को उठा के साइन थीटा हमने लिख दिया यहाँ पे, कोई दिक्कत नहीं। अब लिखिए साइन टेन इनवर्स एक्स, इस थीटा की जगह टेन इनवर्स एक्स हमने पुट कर दी वैल्यू, तो ये वैल्यू कितनी है which is equal to sine theta, और ये वैल्यू कितनी आ गई x upon under root x square plus one. और ये आप देख पा रहे हैं ये यहां पर ऑप्शन नंबर डी है, बस है ही क्या इसमें, डी आपका आंसर। बहुत ही प्रेम पूर्वक इन सवालों को कर पाएंगे, नोट कर लीजिए। अगला सवाल करते हैं जो कि थोड़ा इंटरेस्टिंग हो सकता है, इसको आपने नोट डाउन कर लिया होगा जो काफी आसान था। अगला सवाल देखते हैं बेटा। तो लिखा है simplest form of this one. तो ये ये एक्सप्रेशन आपने बहुत, इस एक्सप्रेशन को ध्यान रखिएगा, ये आपने काफी पूछा जाता है। तो इस एक्सप्रेशन को मैं यहां दिखा देता हूं, फिर वर्किंग आगे कर दूंगा। वन प्लस कॉस एक्स को जब लिखना हो तो हम इस्तेमाल कर लेते हैं two cos square theta by two minus one. तो ये बन जाएगा क्या, modulus of two cos x by x square x by two. इसको क्या लिखा जा सकता है, इसको आप लिख सकते हैं रूट टू मॉडुलस में कॉस एक्स बाई टू। ध्यान रखिएगा जब भी अंडर रूट एक्स लिखा जाता है इसका मतलब होता है मॉडुलस ऑफ एक्स।
ठीक, इसका मतलब होता है एक्स स्क्वायर है तो मॉडुलस ऑफ एक्स, अगर अंडर रूट एक्स स्क्वायर है तो मॉडुलस ऑफ एक्स के बराबर है। इसी तरीके से ये वैल्यू ऐसे लिख दिए, मॉडुलस हटेगा तब जब दोनों क्वांटिटी पॉजिटिव होगी। रूट टू तो पॉजिटिव है यहाँ, उसको बाहर निकाला जा सकता है, लेकिन मैंने अंदर ही रख लिया है। अगर cos x by two positive है तो इस मॉडुलस का कोई मतलब नहीं, क्योंकि प्लस एक्स के केस में एक्स ही मिल जाता है। और अगर ये निगेटिव है, आप जानते हैं ना फंक्शन मॉडुलस वाला, याद दिला दें, खैर याद दिला देते हैं अभी आपको, लेकिन पहले हम लोग ये under root one minus cos x की भी चर्चा कर लेंगे। ये एक कहानी हो गई। दूसरी कहानी, कलर दूसरा कर लेते हैं जैसे आप फर्क कर पाए आसानी से। अगर आ जाए root one minus cos x, तो यहां पर हम लोग लिख देते हैं one minus one minus two sine square x by two, one one उड़ जाएगा, फिर बचेगा कितना यहां पर, again two sine square x by two, मतलब मॉडुलस में root two sine x by two. और आपको याद दिलाने की जो चर्चा थी बेटा, मॉडुलस साइन, आप मॉडुलस फंक्शन पहचानते हैं आप कि एफ एक्स बराबर एफ एक्स बराबर मॉडुलस ऑफ एक्स होता है, और सिंपल फंक्शन में जब प्लस एक्स होता है जब एक्स की value greater than equal to zero हो, माइनस एक्स होता है जब एक्स की वैल्यू लेस देन जीरो हो। उम्मीद है इन बातों को आप पकड़ पा रहे होंगे और आपको नॉलेज होगी, नहीं है तो भी मैंने बता दिया है, आप यहीं से सीख सकते हैं। इस वजह से अगर इस इसकी चर्चा की जाए तो ये मॉडुलस कब हटेगा, अगर ये पॉजिटिव है तो सिंपल हट जाएगा, और अगर ये क्वांटिटी अंदर वाली निगेटिव है तो ये माइनस साइन के साथ हटेगा। अब यहां पर ये देख, देखना पड़ेगा कि माइनस है कि प्लस, वो भी हम लोग देख लेंगे। इसको सॉल्व करते हैं, क्योंकि मैंने इधर बता दिया है, तो यहां पर मैं इसको लिख सकता हूं टेन इनवर्स, ध्यान दीजिए ये under root one plus cos x लिखा हुआ है, जिसको मैं मॉडुलस फॉर्म में लिख रहा हूं, under root two cos x by two, कैसे लिखा हुआ हूं इधर ये, फिर अगली कहानी plus root two sine x by two, फिर upon under root two cos x by two plus under root two sine x by two. ये पूरी वैल्यू यहां पर सिंप्लीफिकेशन में मैं एक्सप्रेशन लेके आ गया। अब हमें ये चेक करना है कि x by two, ये तो x पता है, x by two किसके बीच फॉल कर रहा है, उसी हिसाब से ये प्लस है कि माइनस हम जान पाएंगे। तो मैं थोड़ा सा इसको ऊपर ले जाता हूं और आपको दिखाने के लिए व्हाइट कलर लेता हूं। हमें गिवन है x की वैल्यू है पाई के बीच में और थ्री पाई बाई टू के बीच में। अब यहाँ की स्थिति के अनुसार हमको x by two चाहिए, तो पूरे एक्सप्रेशन को प्लस टू से डिवाइड मार दीजिए, तो आ जाएगा pi by two x by two और ये थ्री पाई बाई फोर। ये हमें समझ में आ गई वैल्यू। अब इस स्थिति के अनुसार x by two जो है वो 90 डिग्री के से बड़ा है और ऊपर से सेकंड क्वाड्रेंट में 180 से छोटा है। अगर सेकंड क्वाड्रेंट में है तो ये वैल्यू निगेटिव हो गई, देख पा रहे हैं आप, ये पॉजिटिव है ये निगेटिव है। तो यहां पर मैं लिख भी देता हूं, यहां पर cos x by two की वैल्यू निगेटिव हो गई और sin x by two की वैल्यू पॉजिटिव हो गई। इतनी बात मेरे ख्याल से थोड़ा सा दिमाग लड़ाना वाली बात है, तभी बढ़िया सवाल बनेगा। खैर समझ गए होंगे। इस वजह से ये निगेटिव है और ये पॉजिटिव है, ये एक्सप्रेशन क्या रूप ले लेगा हमारा, मैं फिर से ग्रीन कलर की तरफ जाने वाला हूं। अब ये एक्सप्रेशन हमारे पास आ जाएगा टेन इनवर्स। अब आप बताओ जरा कमेंट करके, ये निगेटिव है तो मॉड हटाएंगे तो क्या आ जाएगा, निगेटिव साइन। जैसे इसमें आता है एस निगेटिव है तो माइनस के साथ, तो minus root two cos x by two. अब बाजू वाला जो है, मतलब बाजू वाले का मतलब इसकी बात की जाए तो ये वैल्यू कितनी बनेगी, this is positive, तो यहां कोई चक्कर नहीं है, root two sine x by two, फिर नीचे minus root two cos x by two, और ये शायद मेरे ख्याल से मैं ऊपर नीचे ये निगेटिव है तो ये निगेटिव लिखा होगा, तो यहां पर मैं इसको निगेटिव करने की चेष्टा करता हूं, ठीक। तो यहां पर हो गया minus root two sine x by two. अब क्या करते हैं ना, पूरे एक्सप्रेशन को हम लोग माइनस कॉमन लेके हटाते हैं और रूट टू से डिवाइड भी कर देते हैं, तो ये वैल्यू हमारी क्या बन जाएगी, देखिए बन जाएगी tan inverse cos x by two minus sine x by two upon cos x by two plus sine x by two. देख लीजिए ध्यान से, माइनस माइनस कॉमन ले लिया तो cos x minus sine x by, और माइनस कॉमन लेके काटा था तो दोनों प्लस में आ गए। इस एक्सप्रेशन को हम लोग cos x by two से ऊपर नीचे डिवाइड कर देते हैं। cos x by two से ऊपर नीचे डिवाइड किया तो मैं लिख पाऊंगा इसको tan inverse one minus tan x by two upon one plus tan x by two. अब ये देखिए पहचानिए तो ये फॉर्मूला होता है tan A minus B tan pi by four minus theta का। तो इसको आप क्या लिख सकते हैं, मैं यहीं पे लेके जा रहा हूं, अगली स्लाइड नहीं यूज कर रहा। तो यहां पर इसको लिख पाओगे tan inverse tan pi by four minus x by two, और ये रिजल्ट हमको क्या दे देगा, pi by four minus x by two. This is the answer. इस तरह से मैंने देखिए माइन्यूटली आपको पूरा अच्छे से समझाने की कोशिश की है। तो ये ऑप्शन कौन सा है ये हम लोग देख लेते हैं। अभी ऊपर जाना पड़ेगा, pi by four minus x by two, option number A is the correct one. तो यहाँ पर ए लिख देते हैं, option A is the correct one. और ऊपर से नोट कर लीजिए, मैंने पूरी बात समझाई है जिससे आपको कहीं भी कोई कंफ्यूजन ना आए। यहां कहीं मैं रोक देता हूं जिससे आप नोट कर सके। इसको नोट कर लीजिए, फिर अगला सवाल हम लोग बनाने की कोशिश करेंगे। उम्मीद है नोट कर पाऊंगे, मैंने सारी डिटेलिंग कर दी है जो आपके लिए ज़रूरी है इसके अंदर। और ये थोड़ा सा मैं ऊपर लेके आता हूँ, ये नोट करें आप, स्क्रीनशॉट ले लें या वीडियो पॉज करके नोट कर लें, जैसा भी आपको ठीक लगता है। तो बेटा करते हैं अगला क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन में देखिए क्या है, लिखा है if tan inverse x is equal to y then चार ऑप्शन आपके पास हैं। तो आप जानते हैं कि range of tan inverse x is equal to minus pi by two से लेकर पाई बाई टू तक, यानी जो y की वैल्यू है, ये जो y है वो कहाँ रहेगा, माइनस पाई बाई टू से लेकर पाई बाई टू के बीच में। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा सी। बहुत ही छोटा और सरल सवाल, मैं हट जाता हूं, आप नोट कर लीजिए इसको, फिर हम लोग अगले क्वेश्चन की अगला क्वेश्चन करेंगे। तो उम्मीद है आप इसको नोट कर पाए होंगे। चलते हैं कि स्टेप और आगे, आइए, हो गया होगा उम्मीद कर रहा हूं। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं जो लिखा हुआ है express tan inverse cos x upon one minus sine x, x की वैल्यू है इन द सिंपलेस्ट फॉर्म. ठीक है, शुरू करते हैं करना है इसको। तो लिख लीजिए tan inverse cos x upon one minus sine x. तो मैं इसको cos x को लिख लेता हूं sine pi by two minus x, और इसको लिख लेता हूं one minus cos pi by two minus x. ऐसा क्यों किया अभी आप देखिएगा, ऊपर लगा दूंगा साइन टू थीटा का फॉर्मूला और इस वन को खाने के लिए कॉस टू थीटा का अगेन फॉर्मूला। तो ये वैल्यू हो जाएगी tan inverse Two sine theta by two, तो two sine theta by two into cos theta by two, और नीचे जो वैल्यू आ गई वो आ गई two sine square theta by two. आप देख के समझ पा रहे होंगे, ये एडवांटेज लिया इस वन को भगाने के लिए। अब यहां पर देखिए इस टू से ये टू कट गया, ये sine pi by four minus x by two ये इसके स्क्वायर से कट गया। वैल्यू क्या बची आपके हाथ में? हमारे हाथ में बचा टेन इनवर्स, ऊपर है कॉस और नीचे है साइन, तो बचा cot, cot pi by four minus x by two, ये वैल्यू हमारे हाथ में बच गई। इसको मैं टेन में चेंज कर लूंगा। कैसे टेन में चेंज करूंगा? Tan inverse pi by two use करते हुए tan pi by two minus pi by four minus x by two, ये वैल्यू हो गई। अब टेन इनवर्स और टेन तो रीएडजस्ट कर जाएंगे आपस में, और ये वैल्यू कितनी आ जाएगी? Pi by two, pi by two minus pi by four plus x by two. Pi by two में पाई बाई फोर जाएगा तो पाई बाई फोर बचेगा, तो pi by four plus x by two is the answer. देखिए कितने प्रेम से ये सवाल आप कर सकते हैं, तो इसको नोट कर लीजिए। मैं हट जाता हूं, आराम से ये सवाल आपका हो जाएगा, कोई भी परेशानी नहीं है। तो इस तरीके से देखिए क्वेश्चन भी हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जो <laughs> हमारे सामने है। ये रहा अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन ये भी आसान है, थोड़ा सा दिमाग लड़ाते हैं। लिखा है express sine inverse sine x plus cos x upon root two where x की वैल्यू माइनस पाई बाई फोर से पाई बाई फोर से माइनस पाई बाई फोर से पाई बाई फोर से के बीच में है। इन द सिंपलेस्ट फॉर्म, ऐसे सिंपलेस्ट फॉर्म वाले सवाल आते हैं। हम क्या करेंगे सिंपली देखिए कितने आसानी से साइन इनवर्स लिखिए, इसको लिखिए sine x upon root two, चलिए एक कदम बढ़ा लेते हैं, cos x upon root two if minus pi by four से लेकर एक्स की वैल्यू पाई बाई फोर के बीच में है। अब यहां पर ये जो वैल्यू लिखी है इसको एक कदम और बढ़ाते हैं, sine inverse sine x into one upon root two plus, आगे बात करें तो cos x into one upon root two. अब यहां पे ये कॉस पाई बाई फोर और sine pi by four use कर सकते हैं, यानी sine inverse Sine cos pi by four plus cos x into sine pi by four, ये वैल्यू यूज कर लीजिए यहाँ पर। अब ये देखिए फॉर्मूला बन गया साइन ए प्लस बी, ये साइन एक्स है, साइन ए प्लस बी, तो ये वैल्यू हो गई sine inverse sine A plus B, और ये सेल्फ एडजस्टिंग इन नेचर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि x plus pi by four जो है, यहाँ पर ये वैल्यू अगर निकालें, हमें दे रखा है x की value minus pi by four से लेकर पाई बाई फोर के बीच में, तो x plus pi by four तीनों तरफ पाई बाई फोर जोड़ दीजिए तो zero x plus pi by four और ये पाई बाई टू, यानी ये पूरी value zero to pi by two में है, यानी इसकी प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच में है, इस वजह से ये सेल्फ एडजस्ट हो जाएंगी और वैल्यू बन जाएगी x plus pi by four. ये सिंपलेस्ट वैल्यू या प्रिंसिपल वैल्यू आपकी ये क्या है, this is the principal value, principal value. ये ऐसा तभी लिख पाते हैं जब ये जो एंगल है वो साइन इनवर्स के केस में, जैसा आप जानते हैं, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में आए, तो यहाँ पर जीरो पाई बाई टू के बीच में है तो ओके है। इस तरीके से सवाल आप लोग कर पाए। इसको स्क्रीनशॉट या नोट डाउन कर लें आप पॉज करके, जो भी प्रोसेस यूज करते हो। तो ये स्क्रीनशॉट या पॉज करके पूरा नोट डाउन आप कर लीजिए। और तो ये आपने देखा कि पूरे सवाल जो बनते थे वो मैंने सारे करवा दिए हैं इसमें बेटा। इसका एनोटेशन यानी जो मैंने लिखा है उसके साथ अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप Arvind Academy Telegram Channel को फ्री में ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और साथ में अगर इन क्वेश्चन के साथ में श्योर शॉर्ट क्वेश्चन की सीरीज जो कि Arvind Academy app पर मौजूद है स्टोर सेक्शन में, कई और कोर्सेज भी हैं जो आपके लिए बहुत मदद कर सकते हैं, बड़े अच्छे नंबर ला सकते हैं कम समय में आप, तो आप देख लीजिए। अगर श्योर शॉर्ट क्वेश्चन की सीरीज आप लगाते हैं इसके साथ तो मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि आपकी प्रिपरेशन काफ़ी अच्छी होगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा समय नहीं है तो सब कुछ नहीं पढ़ पाएंगे। अगर किसी एक चैप्टर पे 20-25 क्वेश्चन मिल जाएं और वही आप चैप्टर दर चैप्टर लगाते चले जाएं, जैसे कि श्योर शॉट में दिया है हर चैप्टर पे 20 से बीस, बीस से 25 क्वेश्चन है, आप लगाते चले जाइए, आपका काम बनता चला जाएगा। उम्मीद करता हूं मैं यहाँ पे आपकी मदद कर पा रहा हूँ। तो और साथ में अगर ये वीडियो पसंद आया है, अच्छा इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा जिससे आपको कोई भी दिक्कत ना हो। वीडियो पसंद आने पे लाइक करना मत भूलिएगा, लाइक करने में कुछ नहीं जाता आपका, लेकिन अरविंद सर को मोटिवेशन आता। Thank you very much, wish you all the best, good bye to you, bye.